वॉलिवूट के लाइम लाइट हर किसी को आकरशित करती है और करोडो लोगों का सपना फिल्मों में काम करने का होता है और उन सब के सहनसा है अमिता बच्चन जिने दुनिया माचो मैन के नाम से भी जानती है अमिताव के इस पड़ाओ पर भी दुनिया उनकी फैन है आज भी अमिताव के साथ काम करने के लिए लड़किया उनका बिस्तर गर्म करने के लिए भी तयार है पर दोस्तों क्या आप चानते हैं वॉलिवूट के इतने बड़े अभी नेता ने कुछ इतनी बड़ी गलतियां भी की हैं जिनके बारे में अमिताब कभी बात नहीं करना चाते हम आपको इस वीडियो में अमिताब की लाइफ से जुड़ी कुछ ऐसी तीन गलतियों के बारे में बताएंगे जो कोई नहीं जानता डी ग्रेट की फिल्मे करना अमिताब ने अपनी फिल्मी करियर में गंदी फिल्मों में भी काम किया है इसके बाद उनके फैन उनसे काफी नाराज हो गए थे ऐसी बोल्ड फिल्मे करने पर अमिताब को आज भी पच्तावा होता है फिल्म निस्बद में अमिताव ने अपने से आदी उम्र की लड़की के साथ ऐसे बोल्ट सीन दिये थे और बेहत गंदे डायलोग बोले थे उम्र के ऐसे पड़ाव में ऐसा करना दर्सकों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया था अहीं भूम गेट की बलगर मुवी थी और आज भी अमिताव इस मुवी के सीन को देख कर सरमिंदी की महसूस करते हैं अमिताव का राजनिती में आना अमिताव की सबसे बड़ी भूल थी जिसे वो खुद भी सिवकार करते हैं अमिताव राजीव गांधी के कहने पर राजनीती में आये थे बात ये थी कि सन 1984 में इंद्रा गांधी की मौत के बाद राजीव गांधी अपने बफादारों की टीम बना रहे थे और उन्हें विरोधियों के खिलाब एक ऐसे प्रतासियों को खड़ा करने की जुरूत थी जो उनके विरोधियों की हा सुनिश्चित कर सकें ऐसे में उन्होंने इलाबाद से हेमवती नंदन बहुंगुडा के खिलाब अमिताव के नाम का चेहन किया और नतीज़ ये आया कि अमिताव ने चुनाव जीत लिया, उसके साथ ही अमिताव अविनीता की साथ साथ नेता भी बन गए थे, फिल्मों में काम करना और राजनीती में अमिताव साथ साथ कर रहे थे, इस दोर में अमिताव की कई फिल्में भी रिलीज हुई, जिसमें फिल्म मर्द ने अच्छा ख अर्फन नहीं पाए और उन्होंने राजनीती से सन्यास ले लिया अमिताव का मीडिया के साथ विवाद अमिताव का नाम वो हमारी वीडियो को लगातार देखते हैं और लगातार कमेंट करते रहते हैं पहली है निहारानी और दूसरे है दीपक ठाकूर दोस्तों अगर आप भी चाते हैं कि हम आपका भी नाम हमारी वीडियो में ले तो आप हमारी वीडियो को देखें और कमेंट जरूर करें और इ प्यारा तेरी यारी को